दोस्तों, चाहे आप कितनी भी स्ट्रेटजी सीख लीजिए, कितने भी आप fundamental analysis सीख लीजिए, डेटा देख लीजिए, लेकिन सबसे सुप्रीम जो चीज़ रहने वाली है ना दोस्तों, वो हमेशा से technical analysis रही है और यही रहेगी। हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारी इस एनालिसिस वाली वीडियो में। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और ये चैनल आपकी forex trading जर्नी को और भी ज़्यादा बेहतर बनाने वाला है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के forex फंडामेंटल वीकली एनालिसिस। तो दोस्तों वीकली एनालिसिस करने से पहले हम सबसे पहले देखते हैं इस सप्ताह में होने वाले forex के इंपॉर्टेंट इवेंट्स को। तो इवेंट्स देखने के लिए आपको यहाँ पर इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर आना होता है और टूल्स में आने के बाद इकोनॉमिक कैलेंडर पर क्लिक करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इस सप्ताह के जो इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इवेंट है वो हमारे सामने आ चुके हैं, जो कि यहाँ पर मंडे यानी कि तेईस अक्टूबर से शुरू होने वाले हैं। जो कि आप यहाँ पर देखेंगे इस दिन न्यूजीलैंड और हांगकांग का हॉलीडे रहने वाला है, लेकिन बाकी के मार्केट खुलेंगे तो वॉलेटिलिटी आपको बराबर मिलेगी। उसके बाद ट्यूसडे में आप देखेंगे तो इंडिया में तो स्टॉक मार्केट की छुट्टी है क्योंकि यहाँ पर दशहरा है, लेकिन कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, हम forex में ट्रेड करेंगे और forex में वॉलेटिलिटी मिलेगी तो वहाँ पर लोग दशहरा मनाएंगे, हम इधर forex trading में काम करेंगे, प्रॉफिट बनाएंगे। चलिए इसके साथ ही यहाँ पर यूएसडी के रिगार्डिंग आपको एस एंड पी ग्लोबल सर्विसेज का पीएमआई का डेटा आएगा, ठीक। Then उसके बाद वेनसडे में हम यहाँ पर देखेंगे building permit, new home sale और bank of Canada interest rate decision है यूएसडी के लिए, क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री। तो बुधवार का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये न्यूज़ दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गोल्ड के लिए। बाकी जो लोग कैड के पेयर में ट्रेड करते हैं उनके लिए ये दोनों न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। उसके साथ ही यहाँ पर थर्सडे में यानी कि छब्बीस अक्टूबर में आप देखेंगे यूएसडी के लिए न्यूज़ है, यूरो के लिए, और यहाँ पर न्यूज़ कुछ इस प्रकार से फेड चेयर जेरोम पॉवेल जी यहाँ पर एक मीटिंग करेंगे, तो मीटिंग का प्रभाव भी मार्केट पर रहता है। यूरो के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर न्यूज़ देखने को मिलेगी, यूएसडी के रिगार्डिंग कोर ड्यूरेबल गुड्स का, जीडीपी का डेटा, इनिशियल जॉबलेस क्लेम। तो दोस्तों इस दिन भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण न्यूज़ है, तो इनको भी आपको इग्नोर नहीं करना है। उसके बाद फ्राइडे में आपको पता चल रहा है यहाँ पर यूएसडी में दो न्यूज है, कोर पीसीई का डेटा और ये आपका मंथली और ईयरली के बेस पर है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने देख ली सप्ताह के फंडामेंटल इवेंट्स। अभी देखिए एक सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले सिस्टमेटिक वे में fundamental analysis करना, मतलब मार्केट को एनालिसिस करना सिखाता हूँ। उसका जो सबसे पहला नंबर वन है फंडामेंटली इवेंट्स को देखना, then दूसरा नंबर आता है टेक्निकली चार्ट को देखना, then तीसरा नंबर आता है एग्जीक्यूशन का और आपकी ट्रेडिंग साइकोलॉजी का। तो दोस्तों काफ़ी सारे लोग पूरे सप्ताह इसी चीज़ में उलझे रहते हैं कि सर न्यूज़ का डेटा ऐसा आया है तो ऐसा क्यों नहीं हुआ, न्यूज़ का डेटा वैसा आया है तो ऐसा क्यों नहीं हुआ। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो न्यूज़ का डेटा आता है ये आपको मोटा मोटा मार्केट का डायरेक्शन बताता है, इससे आप क्लियर कट कुछ भी पता नहीं कर सकते। ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ यहाँ पर न्यूज़ को मैनिपुलेट किया जा सकता है। अब बताइए जिस चीज़ को मैनिपुलेट किया जा सकता है उसमें आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आइडिया मिलेगा। आप मुझे से क्वेश्चन कर बैठते हो कि सर ये डेटा ऐसे आया है तो ऐसे क्यों नहीं हुआ, आपने ऐसा बोला था।
देखिए दोस्तों, न्यूज को मैनिपुलेट किया जा सकता है, लेकिन न्यूज भी काम करती है मार्केट में, लेकिन काम इतना करती है कि आपको मोटा मोटा डायरेक्शन मिल जाता है कि कौन सा करेंसी पेयर स्ट्रांग हो रहा है या कौन से देश की करेंसी स्ट्रांग हो रही है या डेटा क्या बोल रहा है। डेटा जो आता है ना, डेटा के नंबर से ज़्यादा उसकी साइकोलॉजी इंपॉर्टेंट होती है। लेट सपोज अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा आ रहा है, अगर पहले से इस बार डेटा बढ़ के आया तो इसका मतलब क्या है कि यार बेरोजगारी बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है तो उस कंट्री के लिए एक नेगेटिव न्यूज है। नेगेटिव न्यूज है तो क्या चीज़ें वहां पर इंपैक्ट कर सकती हैं। या अगर अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा पहले से घट के आ रहा है तो यहाँ पर क्या है कि अनएम्प्लॉयमेंट घट रहा है, बेरोजगारी घट रही है, उस देश की प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है, उसकी करेंसी अप्रिशिएट कर रही है, तो ये इसके अगेंस्ट कौन से पेयर में क्या प्रभाव पड़ेगा। तो एक साइकोलॉजिकल बात मैंने आपको बताई और काफ़ी डीप नॉलेज है, काफ़ी सारे लोगों ने इसको कैच कर लिया होगा। तो दोस्तों ये होता है न्यूज का प्रभाव। उसके बाद ही अभी हम बिना देरी के चलते हैं अपने चार्ट पर। दोस्तों चाहे आप कितनी भी स्ट्रेटजी सीख लीजिए, कितने भी आप fundamental analysis सीख लीजिए, डेटा देख लीजिए, लेकिन सबसे सुप्रीम जो चीज़ रहने वाली है ना दोस्तों, वो हमेशा से technical analysis रही है और यही रहेगी। वो क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप अगर प्राइस का बिहेवियर रीड करना सीख जाते हैं तो उससे ऊपर तो कोई भी चीज़ नहीं है। हालांकि कैंडल स्टिक चार्ट को भी कचरा बना रखा है काफ़ी सारे लोगों ने, दुनिया भर के यहाँ पर इंडिकेटर्स लगाते हैं और उसके साथ ही यहाँ पर आपको ड्राइंग टूल भी लगा कर दिखाते हैं, बहुत सारे मूविंग एवरेज वगैरह वगैरह। देखिए थोड़ी बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं और सभी काम भी करती हैं, लेकिन अगर आप अपने चार्ट को जितना नीट एंड क्लीन रखेंगे और ये जो प्राइस है, ये जो कैंडल्स हैं, अगर आप इनको रीड करेंगे, इनकी साइकोलॉजी को समझेंगे, तो इससे ऊपर कुछ भी नहीं है। जो न्यूज आती है, न्यूज का डेटा आता है, मैं आपको बताना चाहूँगा आप उसको भी एडवांस में प्रेडिक्ट कर सकते हैं। क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का मेरे को क्वेश्चन आया था कि सर न्यूज पॉजिटिव आएगी या नेगेटिव, उसका कैसे पता करें। दोस्तों उसका आप पता नहीं कर सकते, वहां पर सिर्फ आपको एक चीज़ तो देखने को मिल सकती है कि वहां पर यह आता है फोरकास्ट। जैसे कि प्रीवियस डेटा आया तो फोरकास्ट कुछ जो इंस्टीट्यूशनल है वो यहाँ पर फोरकास्ट यहाँ पर शेयर करते हैं और एक्चुअल लगभग उसके अराउंड ही आता है, नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट इतना ही आता है जितना ये लोग एक्सपेक्ट कर देते हैं। लेकिन फिर भी जो अच्छा technical analysis है तो वो यहाँ पर इसको प्राइस के बिहेवियर को देख के न्यूज को भी प्रेडिक्ट कर सकता है। खैर चलिए अभी हम गोल्ड की बात करते हैं और शुरू करते हैं कि किस प्रकार से इस सप्ताह गोल्ड मूवमेंट किया है और इस आने वाले सप्ताह में कैसे मूवमेंट करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने आपको यहाँ पर क्लियरली बताया था कि गोल्ड ऐसे यहाँ पर कंसोलिडेट करेगा, देन उसके बाद यहाँ पर ऊपर जाएगा और ऊपर के लेवल को यहाँ पर हमारे टच करेगा। तो पहला लेवल तो हमारा ये वाली लाइन था जो मैंने लगा रखी थी यहाँ पर, आप देख सकते हैं उन्नीस सौ पचासी के आसपास। देन मैंने बोला था कि नेक्स्ट लेवल हमारा रहेगा ये वाली रेंज। ये वाली रेंज कहाँ तक की थी दोस्तों, यहाँ पर भी हमारा लेवल बस पहुंच ही गया लगभग। ये मैंने जो रेंज लगाई हुई है दो हज़ार से लेके दो हज़ार इक्कीस तक की लगाई हुई है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंडल का हाई यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तानवे पर चला गया है, यानी कि लगभग हमारा ये लेवल भी अचीव ही है और ये नेक्स्ट वीक में अचीव हो जाएगा।
तो दोस्तों हमने इतना परफेक्टली कैसे मार्केट को एनालिसिस किया, कैसे हमने आपको लेवल दिए। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना पब्लिक टेलीग्राम का लिंक दिया है, वहां पर आप देखिए जितने क्लाइंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन्होंने कितना भर भर के प्रॉफिट कमाया और बहुत ही बढ़िया लगा मेरे को सभी के। मैंने मोस्टली स्क्रीनशॉट जितने मैं कर सकता था मैंने अपलोड किए हैं, तो आप लोग देख सकते हैं। मुझे काफ़ी बढ़िया लग रहा है कि आप हमारे एनालिसिस से फ़ायदा उठा रहे हैं। तो देखिए अभी तो हमारा ये जो मोटा मोटा एनालिसिस था जो हम पिछले सप्ताह से करते आ रहे हैं और डेली आपको वीडियो शेयर कर रहे हैं कि हमारे लेवल्स यहाँ तक थे। तो अभी देखिए मार्केट किस तरीके से बिहेव करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं फोर आवर का मैंने चार्ट लगाया हुआ है और बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, कुछ लाइनें लगाई हैं वो भी आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मार्केट क्या कर रहा है, अभी रेंज बना रहा है, ऊपर भी गया नीचे भी आ गया। इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट डाउन ट्रेंड में आ जाएगा या फिर बियरिश हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। अभी मार्केट स्ट्रांगली अप ट्रेंड में है। तो यहाँ पर देखिए कंसोलिडेट कर रहा है, कंसोलिडेट करने के बाद जो सबसे पहला लेवल रहेगा ये, और ये एक डिसीजन मेकिंग जोन रहेगा। ये रेंज रहेगी आपकी यहाँ पर 2000 से लेके 2020-21 तक, यानी कि जो 20 पॉइंट की रेंज रहेगी। यहाँ पर मार्केट थोड़ा और फिर से कंसोलिडेट कर सकता है क्योंकि ये एक डिसीजन मेकिंग जोन है। लेकिन अगर आप पीछे से गोल्ड की चाल को देखोगे तो गोल्ड एक स्ट्रांगली अप ट्रेंड में है, तो काफ़ी चांसेस हैं कि ये वाला जो लेवल है यहाँ पर रेंज बनाने के बाद फिर से गोल्ड ऊपर की तरफ शूट अप कर सकता है और यहाँ से इस लेवल को भी ब्रेक कर सकता है। जैसे ये लेवल ब्रेक होगा दोस्तों, फिर हम यहाँ पर इस लेवल को एंजॉय करेंगे। हमें गोल्ड में यहाँ पर 2050 से लेकर 2065 तक के भी लेवल देखने के लिए मिल सकते हैं इस आने वाले सप्ताह में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही सिंपल वे में, ना ही कोई इंडिकेटर लगाए हुए, आपके सामने गोल्ड की मैपिंग रख दी है। इसको आप देख सकते हैं और इसको देखकर आप ट्रेड कर सकते हैं। अभी देखिए जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया एनालिसिस करने के लिए जो सेटअप होता है, जो भी एक फॉर्मूला होता है, प्रोसेस होता है, सबसे पहले फंडामेंटल इवेंट्स हमने देखे, वहां से आइडिया लिया। देन उसके बाद हम डायरेक्टली चार्ट पर आ गए, हमने technical analysis किया और मैंने यहाँ पर आपको लेवल बता दिए। यहाँ पर मैंने यहाँ पर मैपिंग करके दे दी आपको कि भाई गोल्ड इस तरीके से ट्रेड कर सकता है। लेकिन अभी भी मैं बोल रहा हूँ जो लोग बिगिनर हैं इस वीडियो को देखकर इंप्रेस भी हो रहे हैं वो ट्रेड नहीं कर पाएंगे। भाई गोल्ड ऊपर जाएगा लेकिन ऊपर जाने से पहले तो पचास बार ही कंसोलिडेट करेगा, नीचे भी आएगा शॉर्ट टाइम फ्रेम में। अगर मैं इसको पाँच मिनट का चार्ट लगा देता हूँ तो ये देखिए आपके लिए कितना कंफ्यूजिंग हो जाएगा मार्केट। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि यहाँ पर जो हमने मैपिंग दी है, तो आप इसको अगर ट्रेड करना चाहते हैं, इंजॉय करना चाहते हैं इस रैली को, तो आपके पास होना चाहिए एक सेटअप, एक फॉर्मूला, एक सिस्टम। सिस्टम के अकॉर्डिंग ही कोई भी काम होता है तो ट्रेड भी आप सिस्टम के अकॉर्डिंग लेंगे, जो कि हमारा ट्रेडिंग करने का जो तीसरा फॉर्मूला होता है। पहले तो फंडामेंटल इवेंट्स को देखा, fundamental analysis किया, दूसरा टेक्निकल को देखा, तीसरे नंबर पे आता है एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है सेटअप। आपको सेटअप चाहिए, ट्रेडिंग साइकोलॉजी कि आपको ट्रेड कैसे करना है। तो दोस्तों अगर आपके पास कोई अच्छी स्ट्रेटजी है, अच्छा सेटअप है, तो बिंदास आप ट्रेड कर सकते हैं, भरपूर प्रॉफिट कमा सकते हैं।
अगर आपके पास कोई अच्छा सेटअप नहीं है तो आ जाइए हमारे प्राइवेट forex लर्निंग ग्रुप में, वो एकदम फ्री है। उस ग्रुप में आपको हमारी एडवांस forex trading स्ट्रेटजी मिलेगी दोस्तों। और मैं इस चीज़ का दावा करता हूँ, हमारी जो स्ट्रेटजी हम फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं अपने इंडियंस लोगों की हेल्प के लिए, सोसाइटी की हेल्प के लिए, वो स्ट्रेटजी आपको लाखों रुपए देकर भी पेड कोर्सेज में नहीं मिलेगी। और जो लोग हमारे प्राइवेट ग्रुप में ऐड हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो दोस्तों वो लोग कमेंट करके वीडियो के नीचे बताइए कि अगर आपने पहले कोई पेड कोर्स लिया है तो आपने ऐसी एजुकेशन ली है क्या? हमारे प्राइवेट ग्रुप की जो नॉलेज है, स्ट्रेटजी है, एजुकेशन है, वो आपको कैसी लग रही है और क्या वास्तव में आप उससे प्रॉफिट बना रहे हैं। तो दोस्तों ये बात हुई हमारे एग्जीक्यूशन की। तो यहाँ पर हमने आपको गोल्ड के ट्रेडिंग लेवल्स बता दिए हैं और यहाँ पर हमने बता दिया है कि आपको गोल्ड को कैसे ट्रेड करना है, इस सप्ताह में कौन से लेवल्स देखने के लिए मिल सकते हैं। अभी हमें कुछ भी इसमें बेयरिश मूवमेंट नहीं दिख रहा है, अगर कुछ ऐसा रहेगा तो हम बीच में जो वीडियो बनाते हैं उसमें आपको डिटेल्स में बता देंगे। अभी देखिए हम चलते हैं अपने यूरो यूएसडी के चार्ट पर। अब यूरो यूएसडी का जो ट्रेडिंग लेवल है, यहाँ पर मैं आपको डेली बेसिस पर बता रहा हूँ कि ये जो हमारा रेक्टेंगल है, इस रेक्टेंगल से अगर ऊपर जाएगा मार्केट तो ये यूरो यूएसडी ऊपर जा सकता है, इस रेक्टेंगल के नीचे जाएगा तो मार्केट अभी न्यू लोअर लो बना सकता है और मार्केट कुछ इस प्रकार से नीचे की तरफ भी आ सकता है अगर इस लेवल को ब्रेक करता है, इस लोअर लो को ब्रेक करता है। लेकिन दोस्तों जिस तरीके से यहाँ पर यूरो यूएसडी का ट्रेडिंग हो रहा है, यूरो यूएसडी का यहाँ पर चार्ट हमें दिख रहा है, तो यहाँ पर हमें दो इंडिकेशन मिल रहे हैं कि यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया और बहुत ही डिसीजन मेकिंग मूव यहाँ पर आ सकता है। और वो दो पॉइंट मुझे कौन से दिख रहे हैं दोस्तों, वो पहला पॉइंट तो दोस्तों यही है कि ये एक पॉइंट जो है यूरो यूएसडी का बहुत इंपॉर्टेंट है और दूसरा है ये वाला, यानी कि यहाँ पर ये जो दोनों लेवल्स हैं, एक तो ये वाला ऊपर वाला और एक है ये नीचे वाला, ये दोनों यूरो यूएसडी के गेम को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो मैंने मैपिंग की है इसको एक मिनट हम हटा देते हैं। तो अगर हम यहाँ पर दो लाइनें लगाएं तो ये जो मैंने दोनों लेवल लगाए हैं इनको आप वीडियो में थोड़ा जूम करके देख लीजिएगा या वीडियो को पॉज करके तब देख लीजिएगा। अगर ये लेवल्स यहाँ पर ब्रेक होते हैं ऊपर की तरफ तो दोस्तों यहाँ पर यूरो यूएसडी में हमें एक तेजी देखने को मिल सकती है अगर यहाँ पर यूरो यूएसडी का ये वाला लेवल वॉल्यूम के साथ ब्रेक होता है और सस्टेन करता है। लेकिन दोस्तों अगर इसके अपोजिट ये लेवल वॉल्यूम के साथ ब्रेक नहीं होता है, यहाँ पर अगर मार्केट सस्टेन नहीं करता है और ये वाला लेवल ब्रेक हो जाता है नीचे की तरफ, तो यहाँ पर हमें यूरो यूएसडी में अगेन नीचे की तरफ के लेवल देखने को मिल सकते हैं। लेकिन फिर से मैं वही बात कहूँगा, ये जो दोनों मैंने लेवल्स लगाए हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये यूरो यूएसडी के गेम को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको मार्केट ऊपर जाता हुआ भी दिखेगा, नीचे जाता हुआ भी दिखेगा, लेकिन प्रॉफिट वही बंदा कमाएगा, वही बंदा बनाएगा जिसके पास अच्छी स्ट्रेटजी है और अच्छा सेटअप है। देखिए पाँच मिनट में अगर आप देखेंगे तो कितना बढ़िया सेटअप मिल रहा है आपको। बेशक यूरो यूएसडी का मार्केट काफ़ी दिनों से रेंज बाउंड ट्रेडिंग कर रहा है, लेकिन अगर आपके पास अच्छा सेटअप है दोस्तों तो आपको प्रॉफिट बनाने से मार्केट में कोई भी नहीं रोक सकता। तो यहाँ पर हमने करी अपना यूरो यूएसडी की बात। अभी हम थोड़ी बात यूएस ऑयल के बारे में भी कर लेते हैं। काफ़ी सारे क्लाइंट्स पूछ रहे थे देखिए यूएस ऑयल के बारे में हमने अपनी लास्ट वीडियो में ये मैपिंग करी थी, हमने आपको बताया था कि इस वाले लेवल में आने के बाद यूएस ऑयल में थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये एक डिसीजन मेकिंग जोन हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस लेवल में आने के बाद जिसने भी सेल किया होगा दो बार प्रॉफिट बनाने की बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपको मिली है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पहली बार तो अपॉर्चुनिटी मिली है और फिर दूसरी बार ये एक और अपॉर्चुनिटी मिल गई आपको, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, अभी भी यहाँ पर देख सकते हैं यूएस ऑयल इस वाले लेवल से नीचे की तरफ जा रहा है और आप यूएस ऑयल में तब तक बाइंग नहीं करेंगे दोस्तों जब तक ये वाले लेवल को ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं करता है यूएस ऑयल। ठीक है, जब तक ये वाला जो मैंने रेक्टेंगल लगाया है इसको ऊपर की तरफ ब्रेक नहीं करेगा तो इसमें कोई बाइंग नहीं बन रही है। बाकी अभी इसमें सेलिंग ही बन रही है और सेलिंग में आपको यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया था 80 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का forex फंडामेंटल और टेक्निकल का एडवांस एनालिसिस, जिसमें मैंने आपको डिटेल्स में तसल्ली के साथ गोल्ड के, यूएस ऑयल के, यूरो यूएसडी के ट्रेडिंग लेवल्स बताने का प्रयास किया है। साथ ही मैंने आपको forex के फंडामेंटल इवेंट्स के बारे में बताया है और आपको ट्रेडिंग की साइकोलॉजी के बारे में बताया है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि अगर आप लोग हमारे प्राइवेट ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, हम कोई पेड कोर्स सेल नहीं कर रहे हैं, प्राइवेट ग्रुप आप लोगों की सेवा के लिए है, एकदम फ्री है। लेकिन मैं उसमें सिर्फ सीरियस ट्रेडर्स को ऐड करता हूं जो वास्तव में forex trading को सीखना चाहते हैं और अपने काम के प्रति सीरियस हैं। तो उनको क्या करना है, उनको हमारे दिए गए लिंक से अकाउंट ओपन करना है। मैं बेस्ट forex trading ब्रोकर को रिकमेंड करता हूं। जैसे ही आप हमारे दिए गए लिंक से अकाउंट ओपन करते हैं, देन आपको उसमें मिनिमम हंड्रेड डॉलर का डिपॉजिट करना होता है अपने अकाउंट में, देन स्क्रीनशॉट सेंड करना होता है। डिपॉजिट आपको अपने ही अकाउंट में करना होता है, किसी को पेड नहीं करना होता। देन मैं आपको immediately private forex learning group में ऐड कर देता हूँ। वहाँ पर आपको डिटेल्स में सीखने को मिलेगा कि आपको कौन से पेयर में ट्रेड करना है, कौन सी टाइमिंग पे ट्रेड करना है और इसके अलावा एंट्री एग्जिट स्टॉप लॉस की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, आपको ग्राउंड लेवल से कैसे एनालिसिस करना है, किस तरीके से मैं मार्केट को देखता हूं और कैसे आपको एंट्री लेना है। तो वहां पर आप ज्वाइन होने के बाद आप कभी भी ट्रेड कर सकते हैं, आप बहुत ही ज़्यादा फ्रीडम के साथ ट्रेडिंग कर पाएंगे और बाकी सारे लोगों के फीडबैक आप हमारे पब्लिक टेलीग्राम ग्रुप में देख सकते हैं। तो दोस्तों मैंने अकाउंट ओपनिंग लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है जो आपको नहीं समझ आ रहा है तो आप डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर है उस पर भी मैसेज कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आपके फीडबैक मुझे मिलेंगे तभी तो मैं आगे वीडियो बनाऊंगा और मुझे मोटिवेशन भी मिलेगा। और मिलते हैं आपसे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।